सर अब भोशित हो गया है तीन दिन के लिए बिल्कुल बंद रहेगा क्या-क्या एतिहात लोग बढ़ते हैं देखे सबसे पहले तो लोगों को किसी भी अपवाह को न फैलना है ना उसको प्रियेट करना है किसी भी तरीके की पैनिक बाइंग ना करें क्योंकि जो आवश्यक वस्तुमें हैं उनकी विक्री उनकी उपलब्दता पर्याप्त है तो एक तो लोग को इस वात पर जान देना है ताकि जो क्रोना वाइरस के संदर में जागुता फलाई जा रही है उसको वास्तुम में लोग देखे कि हाँ इसकी आवश्यक्ता कितनी है इसके अतरिक जो कल तीन दिन तक हम लोग को लॉकडाउन किस्ती में अवागमन को रेस्टिक्टेट करना है उसके लिए परियाप्त हमारे अंतर जनपदी जो वाँपे भी हम लोगों ने लगाए है इसके बारे मिलों का वेर के जा रहा है ताकि लोग केवल अपर यहारे कारणों से घर से बाहर दिखें तबी लोगों से बता जा रहा है और अपने फैमली के पीछे जाए तो जिला प्रशासन ने एक नंबर का पब्लिक को दिया है कि अगर उनको कोई परेशानी हो तो वो उस नंबर पर सूचित करें कुछ बच्चे हैं और कुछ ब्रद्ध हैं वो पीडी बंद है अगर इदर दर वो जाती हैं तो क्या प्रेस उनकी मदद करेगी देखिए अगर मेडिकल इमर्जेंसी है तो उसा बिल्कुल फूलिशन की मदद करेगी 112 नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं जो भी आपकी आवश्यक्ता है आप परिहार है तो उनको बिल्कुल हम लोग पूरा करने का प्रेस करें अभी दूसरे प्रदेश दूसरी जगह पे इसी प्रदेश में ऐसा देखने में आया है कि सगन वहनों की भी चेकिंग की गई है दो या दो से जादा लोग लड़के वैसे ही तफरी लेके घूम रहे हैं यह पैने खोने की लोगों को आवश्यक्ता नहीं है कि जो जरूरी चीजे हैं जैसे दूद है सबजी है आटा है और दवाईया है इनकी दुकाने सुबह भी पुलि बिल्कुल किसी तरीके की पैनिक बाईंग की आवश्यक्ता नहीं है आवश्यक्त वस्त में दूद हो गया सब्ची हो गया फल हो गया यह सारी चीजा खुली रहेंगी लेकिन लोगों से अपील यह है कि लोग पर्याप्त दूरी बनाकर खरतारी करें और उसको हम लोग जिविल्टी और प्रजास वहाँ पे रहेगा